तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सूपर शोडाउन से जुड़ी हुई 3 Most Shocking Things के उपर नमस्कार दोस्तों मेरा नामे गौराव और आप दिख रहे हैं WWE Hindi Gossips तो गाइज सूपर शोडाउन को शुरू होने में एक घंटे से भी कम का समय बचा है ऐसे में बात करेंगे तीन ऐसी चीजों की जो कि अगर इस PPV के अंदर होती है तो एक बड़ा शौक साबित हो गाइज में दोस्तों नमबर 3 पर आता है बैकी लिंच लॉस तो गाइज बैटिंग आट्स बैकी लिंच के हक में हैं और हाली में वो चैंपियन बनी है हाला कि अगर यहां शौलेट फ्लेयर जीत जाती है तो एक बड़ा शौक साबित होगा और गाइज यह चीज नहीं होनी चाहिए क्यूंकि बैकी लिंच को काफी बड़ा सपोर्ट मिल रहा है लेकिन अब हम चलते हैं नमबर 2 के उपर और नमबर 2 उपर आता है दीन यहां हेल टन लेते हैं तो दस शील्ड तूट जाएगी और यह भी हो सकता है कि वो मैच हार जाए हाला कि इन सभी चीजों के चांसिस बहुत कम है स्टील दोस्तों डेवी डूबली का टीज करना यहां शायद डीन एम्रोज अपना हेल टन ले सकते हैं होप कि दोस्तों यहा जादा एहम होगा अगर तो दोस्तों अपने दोस्तों का साथ देते हैं तब तो दो शील्ड बनी रहेगी वरना दोस्तों यहां हमें देखने को मिल सकता है दीन एम्रोज का हील टन लेकिन अब हम चलते है नमबर एक के उपर और नमबर एक के उपर आता है दोस्तों साथ दोस्तों यहां रिपोर्ट्स निकल कर यह सामने आ रही है कि ट्रिपल एच यहां जीच सकते हैं जिससे मैच बन सकता है क्राउन जोल के अंदर डी एक्स वर्सिस ब्रदर्स ओफ डेस्ट्रक्शन के बीच में तो गाइज यहां ट्रिपल एच भी जीच सकते हैं और फिनॉम के चांसिस यहां सबसे ज़ादा है ही तो यह एक तरीके का अनप्रेडिक्टिबल मैच है अब गाइज मैं आप से पूछना चाहूंगा कि आप इन तीनों शॉक्स में से किस शॉक को बनता हुआ देखना चाहेंगे या अफिर आप कोई भी शॉक नहीं देखना चाहेंगे और सिंप्ली इंजॉय करना चाहेंगे सूपर शोडाउन को कमेंड सेक्शन में बताना मत भूले वेल आस तक के लिए नहीं धनवाद शब्बा खेर